श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज की कथा में पूज्य गुरुजी ने कुशा से जुड़े और mata pivari से जुड़े पांच नए उपाय बताए हैं। कुशा क्या होती है पहले वो जान लीजिए। जो तर्पण में उपयोग में लाई जाती है घास, उसे कुशा कहते हैं। इससे जुड़ा गुरुजी ने उपाय बताया है। गुरुजी ने कहा, अगर आपको डॉक्टर ने किसी बड़ी बीमारी की आशंका बताई है और जांच करवाने की बोला है और आप उस बड़ी बीमारी की जांच करवाने जा रहे हैं, तो सबसे पहले कुशा का जल लेकर, यानी कुछ थोड़ी सी कुशा ले लीजिए और अपने जल के पात्र में उस कुशा को डाल लीजिए। अब वो जल लेकर शिव मंदिर जाएं और उस जल को शिवलिंग जहाँ रखा होता है वो और माता अशोक सुंदरी के बीच में जो थोड़ा सा खाली स्थान होता है वहां पर उस जल को चढ़ाकर झेलकर आपको जहाँ बीमारी है उस स्थान पर उस जल को लगा लीजिए और उसके बाद जांच करवाने चाहिए। जांच में कोई बड़ी बीमारी आ ही नहीं सकती है। गुरुजी ने कहा, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए अपने घर में तीन जगह कुशा या दाब अवश्य रखना चाहिए। जिस घर में कुशा रखी जाती है उस घर में पितरों की दृष्टि सदैव बनी रहती है, इस पितरों का आशीर्वाद सदैव बना रहता है। पहला स्थान घर में जिस दरवाजे से घर के अंदर प्रवेश किया जाता है उस दरवाजे दरवाजे से अंदर की ओर आपके सीधे हाथ की तरफ कुशा रखनी चाहिए। दूसरा स्थान आपके घर में पूजा का जो स्थान होता है या आपका घर का मंदिर है वहां पर थोड़ी सी कुशा रखें। यदि कुशा नहीं रख सकते हैं तो कुशा से बने आसन को अवश्य रखें। तीसरा, रसोई घर में जहां आपका परिंदा है, जहां आप पानी भरकर रखते हैं, वहां थोड़ी सी कुशा अवश्य रखनी चाहिए। इससे घर में कभी बड़ी बीमारी प्रवेश नहीं करती है। इसके बाद पूज्य गुरुजी ने mata pivari से जुड़े नए तीन उपाय बताए हैं। गुरुजी ने बताया कि पितरों की बेटी, माता पार्वती जी की मासी और वेदव्यास जी महाराज के पुत्र सुखदेव जी महाराज की पत्नी पीवरी है, जिसकी चमड़ी सफेद पड़ गई हो या किसी भी प्रकार का चर्म रोग हो गया हो, कुष्ठ रोग हो गया हो, चर्मी चमड़ी से जुड़ा कोई भी रोग हो गया हो, तो पूर्णिमा के दिन जब गाय अपने बछड़े को दूध पिला रही हो तब बछड़े के मुंह पर जो फेन, जिसे झाग कहते हैं, आ जाता है, तो उसको एक चम्मच में ले लीजिए और अपने चमड़ चर्म रोग के स्थान पर mata pivari का स्मरण करके और महादेव का स्मरण करके लगा लो। उसके बाद आधे घंटे के बाद स्नान कर लो। कुछ समय में आपकी चमड़ी अपने असली रंग में आने लगेगी। दूसरा, जिस नारी को रजोधर्म से जुड़ी कोई भी परेशानी हो, बड़ी से बड़ी परेशानी क्यों ना हो, या गर्भाशय में बच्चादानी में कोई गठान हो गई हो, तो पांच दुर्वा लीजिए। शिवलिंग में माता अशोक सुंदरी के स्थान पर उस पांच दुर्वा को mata pivari का स्मरण करके चढ़ा दीजिए। कुछ चढ़, कुछ देर चढ़ा रहने दें और फिर उठाकर अपने घर ले आए और अगले दिन सुबह खाली पेट वो पांच दुर्वा mata pivari के नाम का स्मरण करके खा लीजिए। आपके रजोधर्म से सभी जुड़ी परेशानियां खत्म हो जाएगी। जिस नारी का गर्भ तो ठहरता है लेकिन बार-बार दो, तीन या चार महीने में गिर जाता है या गर्भ में डॉक्टर ने बच्चे को विकलांग बता दिया है, तो उस नारी को सोमवार की अष्टमी के दिन एक बेलपत्र mata pivari के नाम का स्मरण करके शिवलिंग में माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करके वापस उठाकर mata pivari के नाम का स्मरण करके खा लेनी चाहिए। तो उस नारी का गर्भ कभी नहीं गिरेगा और बच्चा भी स्वस्थ पैदा होगा। तो ये थे आज की कथा के पांच नए विशेष उपाय जो आज की कथा में गुरुजी ने बताए। पूज्य गुरुजी के द्वारा बताए गए सभी नए उपाय और जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो अच्छा लगा हो, उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो की जानकारी पहुंच पाए। कमेंट में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।